सुबह के समय चांद देखना शुब है या शुब। प्रकृती का नियम है कि सुबह होते ही आस्मान में सूर्य प्रकट हो जाता है और अपनी रोश्णी और उर्जा से सृष्टी में नया जीवन फूंक देता है। इसी प्रकार शाम होते ही प्रकृती में शीतलता भरने चंद्रमा आस्मान में प्रकट हो जाता है। का द्रिश्य कई बार देखा भी हो। शगुन शास्त्र में सूर्योदे के समझ चंद्रमा के दिखने का बड़ा महत्व है। जब सूर्य के साथ आस्मान में दिखे चंद्रमा शगुन शास्त्र में यह माना जाता है कि सूर्योदे के समय अगर अचानक ही आस्मान में चांग देख जाये तो यह बड़ा ही अच्छा शगुन होता है। ऐसा शगुन हुने पर भगवान का धन्यवाद करना चाहिए। सूर्योदे के समय चंद्रमा का देखना उसी प्रकार से शुब फलदाई होता है जैसे किसी शुब काम के लिए घर से निकलते समय मचली दिख जाए घर में अक्वेरियम रखने का एक बड़ा कारण यह भी है सिस्त्री के आंसु चातने का लाव जानकर हैरान रह जाएंगे श तो किसी बर्तन में अनाज भरकर घर के दर्वाजे पर रख दिया जाता है दुलहन इस बर्तन को अपने दाएं पैर के ठोकर से गिरती है अगर बर्तन गिरने पर अनाज घर के अंदर बिखर जाए तो इसका मतलब यह माना जाता है कि घर में धन धान्या भरा रहेगा इसी प्रकार दुलहन से संबंदे दे कन्य शगुन यह है कि नई दुलहन घर में आये और किसी बात से इतना हसे कि उसकी आँखों से आंसु गिरने लगे कहते हैं कि जो भी दुलहन के आंसु को अपनी उंगली पर लेकर चाट लेता है उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं ऐसे व्यक्ति के जीवन में खुशहाली आज जाती है लोगों की आंधारना है कि मार्ग में कहीं जाते समय अगर बिल्ली रास्ता काट दे तो अप्शगुन होता है ऐसी स्थिती में लोग पीछे कुछ कदम चलने के बाद फिर से यात्रा शुरू करते हैं या कुछ देर रुख कर किसी और के आगे बढ़ने के बाद सफर शुरू करते हैं जबकि कई बार बिल्ली का रास्ता काटना अशुब नहीं बलकि शुब होता है शगुन शास्त्र के अनुसार किसी जरूरी काम से जा रहे हो और मार्ग में बाई और बिल्ली दिख जाए तो कार्य में सफलता मिलती है बाई से दाई और बिल्ली रास्ता काटे तो यह शुब फल नहीं देता बिल्ली का एक शुब शगुन यह भी है कि अगर बिल्ली घर में आकर बच्चे को जन दे तो यह आने वाले समय में धन लाब होर किसी बड़ी खुश खबरी का संकेत है शगुन शास्त्र में दूद से संबन्धित कई शुब और अशुब शगुन बताए गए हैं माना जाता है कि सुबह उठते ही सामने दूद दिख जाए तो यह शुब शगुन होता है इससे दिन की काम्यावी का संकेत मिलता है सपने में अगर दूद दिख जाए तो यह भी अच्छा शगुन है माना जाता है कि इससे संतान सुख की प्राप्ती होती है लेकिन दूद पीकर तुरंत घर से बाहर जाना अशुख शगुन माना जाता है खास कर अगर छोटे बच्चे ऐसा करते हैं तो यह अच्छा नहीं माना जाता यही कारण है कि बच्चे को दूद पीलाने के बाद उसे सुलाने का प्रयास किया जाता है